जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल। दोस्तों, हम आज आपके लिए लेकर आ गए हैं डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जीवन परिचय, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला। लेकिन उससे पहले रुकिए, थोड़ा मैं आपको जादू दिखाने वाला हूँ। बहुत सारे बच्चे हमेशा डाउट में रहते हैं कि हम किसी भी कवि का जो है जीवन परिचय में जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है वो होता है हमारा सन, यानी हम जो है ये सन हमारा है इसे हम कैसे याद रखें। तो दोस्तों ये पूरा जो है मैं डिटेल इनके नाम में ही दूंगा। देखिए किस प्रकार वो जादू होगा, पहले आप देखिए। क्योंकि यहाँ दिया 1907, तो हमें ध्यान रखना होगा सिर्फ सात को, लेकिन हम सात को ध्यान कैसे रखें? तो कोई बात नहीं, मैं सारा जो है जादू इनके नाम में ही आपको दिखाने वाला हूँ। बस आप लोग वीडियो को देखते तो रहिए। देखिए यहाँ पे सात है ना, तो ये देखिए, ये डॉक्टर को मान लीजिए एक दो तीन चार, यानी ये कितने हुए चार पाँच छः सात, यानी एग्जैक्ट क्लियरली, यानी यह जो है टोटल हमारा कितने अंक का हुआ, ये हमारा जो है सेवन। और जब यहाँ पर हमारा सेवन है तो सेवन से यहाँ पर हम ट्रिक लगा देंगे, यानी उनके सिर्फ जो है नाम में हमें सिर्फ उनका जो है क्या रखना होगा, नाम। नाम को ही हम क्या मानेंगे, ट्रिक मानेंगे। तो आप देख सकते हैं कि यह जो है कितना सरल है, कितना ट्रिकी है। आपको तो नाम याद ही होगा कि डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, तो द्विवेदी जी हैं, बस नाम में ट्रिक लगा देंगे, उसके बाद हमारा ये सात बन गया, यानी उन्नीस सौ सात। यानी ये तो हमारा क्लियर हो गया कि अब हमें जो है उनके सन को रटना नहीं पड़ेगा, ठीक। और हाँ, एक बात और बता दूं, ऐसे ही मैंने जो है महादेवी वर्मा का वीडियो बनाया हुआ है जो रिसेंटली मैंने अपलोड किया, तो आप लोग वो भी जाकर एक बार ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये जो है बहुत सारे बच्चों का हमेशा दिक्कत आता है। बोर्ड एग्जाम एक ऐसा प्रेशर होता है कि इस प्रेशर में आप लोग ज़रूर से ज़रूर गलती कर देंगे, लेकिन आपको अगर ये ट्रिक मालूम रहेगा तो आप वो गलती नहीं करेंगे। तो मेरा निवेदन है कि आप लोग ज़रूर से ज़रूर जाइए, महादेवी वर्मा जी का भी जो है जीवन परिचय उसे भी ज़रूर याद कर लीजिए। और दूसरा मेन पॉइंट, ये सारा प्रोसेस मैं आपको बोर्ड कॉपी बताऊंगा, तो आप लोग बिल्कुल भी डरिएगा मत, बस वीडियो को देखते जाइएगा, स्किप मत करिए, ठीक। अब उसके बाद आती है मृत्यु, यानी मृत्यु कैसे याद कर रखे सर, यहाँ पर तो सेवेंटी नाइन दिया हुआ है, यहाँ पर थोड़ा भिन्न है, वो भी बताऊँगा। लेकिन सबसे पहले थोड़ा चलिए हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का हम पहले जीवन परिचय तो देख लें, उसके बाद इसका नंबर हम लगाते हैं, ठीक है। तो देखते रहिए। तो देखिए यहाँ पर हम होगा हमारा प्रश्नोत्तर संख्या पाँच से पूछा जाएगा, हम जिसका नाम जीवन परिचय लिखेंगे हम उनका लिख देंगे। आज हम समझाने के लिए आपको बता रहे हैं डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। यहाँ पर हम ब्लैक पेन से क्या डाल देंगे, जीवन परिचय, यानी किसका, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। यहाँ पर हम क्या डाल देंगे, जीवन परिचय, ठीक है। अब उसके बाद देखिए, किसी भी कवि का जीवन परिचय लिखते समय आपको तीन चार बातों का ध्यान रखना होता है। पहला उनका सन, दूसरा उनके गांव का नाम, तीसरा उनके माता पिता का नाम और चौथा उनका मृत्यु कब हुआ। इन पांच बातों को आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, हिंदी के श्रेष्ठ निबंधकार आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म सन उन्नीस सौ सात ईस्वी में सन उन्नीस सौ सात ईस्वी में दुबे का छपरा नामक, यानी दुबे का छपरा नामक की बलिया ज़िले के दुबे के छपरा नामक ग्राम में हुआ था। इनके पिता का नाम श्री अनमोल द्विवेदी तथा माता का नाम ज्योतिषमती था। तथा काशी जाकर इन्होंने संस्कृत साहित्य और ज्योतिष का उच्च स्तरीय ज्ञान प्राप्त किया। लखनऊ विश्वविद्यालय से, यानी लखनऊ विश्वविद्यालय से इन्होंने क्या की, डीलिट की उपाधि धारण की। भारतीय साहित्य का यह महान साहित्यकार, यानी यह जो है भारतीय साहित्य के एक महान साहित्यकार थे। सन उन्नीस सौ नवासी यानी एक कम अस्सी ईस्वी में परलोक सिधार गए। तो आपको जो है इतनी बातों को लिखना होगा, ढेर वैसा आपको ढेर चीज लिखने की कोई जरूरत नहीं, जितना मैंने बताया सिर्फ आपको इसी प्रकार लिखना। और हाँ, आप मैं जैसे मैंने आपके समझाने के लिए यहाँ रेड पेन का उपयोग करा है, आप रेड नहीं, यहाँ पर आप जो है ब्लैक पेन यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको किसी भी कवि का जीवन परिचय लिखते समय इन बातों को जरूर से जरूर ध्यान में रखना होगा, ठीक है। अब उसके बाद सर ये हमें अभी ट्रिक नहीं बताया, रुको अभी बता रहा हूँ, पहले आप साहित्यिक परिचय तो एक बार देख लीजिए कि इस प्रकार हमें साहित्यिक परिचय लिखना है। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं कितना सरल है और आप पूरा बोर्ड की कॉपी में तो आपको उसी प्रकार लिखना होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए हम साहित्यिक परिचय लिखेंगे, तो यहाँ पर हम ब्लैक पेन से डाल देंगे साहित्यिक परिचय, यानी किसी भी कवि का हमें साहित्यिक परिचय दे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि साहित्यिक परिचय में आखिरकार हम लिखें क्या। तो देखिए साहित्यिक परिचय में जो कोई भी कवि हो उनके हम जो उन्होंने साहित्य के लिए क्या क्या किया हम उसके बारे में लिखते हैं। तो साहित्यिक परिचय में आपको वो लिखना होगा। जैसे आप लिखेंगे हजारी प्रसाद द्विवेदी साहित्य के प्रख्यात यानी निबंधकार थे, यानी उन्होंने जो है साहित्य में जो है प्रख्यात निबंधकार के रूप में प्रसिद्ध है। इतिहास लेखन, अन्वेषण, आलोचक, संपादन तथा उपन्यास के अतिरिक्त कुशल वक्ता, यानी वह जो है कुशल वक्ता भी थे, यानी कुशल वक्ता उन्हें कहते हैं जो किसी भी समाज में बोलने की मद्दा रखते हैं, और सफल अध्यापक भी थे, यानी वो एक सफल टीचर भी थे। निबंधकार के रूप में विचारात्मक निबंध लिखकर, यानी ऐसे निबंध लिखें जो विचारों से परिपूर्ण हो, लिखकर भारतीय संस्कृति और साहित्य की रक्षा की। द्विवेदी जी को साहित्य सेवा के, यानी उनकी जो साहित्यिक सेवा थी उसके लिए उन्होंने उनको क्या मिला, डीलिट की उपाधि, यानी डीलिट की उपाधि प्राप्त हुई, यानी उन्हें जो है साहित्य के लिए डीलिट की उपाधि मिली, पद्म भूषण मिला और मंगला प्रसाद परिशोषित से भी नवाजा गया, यानी यह भी जो है बहुत बड़ा पुरस्कार है साहित्य के क्षेत्र में, ठीक है। उपन्यास के रूप में द्विवेदी जी जी को जी ने चार उपन्यासकारों की क्या की रचना की, यानी उन्होंने जो है चार उपन्यासकारों की रचना की। इनमें इतिहास और कल्पना के समन्वय द्वारा नई शैली और उनकी प्रतिभा का परिचय मिलता है। तो यानी उन्होंने जो है उपन्यासों की रचना की, उनमें इतिहास और कल्पना के जो है समन्वय द्वारा नई शैली और उनकी प्रतिभा का परिचय मिलता है। तो दोस्तों आपको जो है साहित्यिक परिचय समझ गए होंगे कि हमें क्या-क्या लिखना होगा, कि उनको जो है साहित्य के बारे में उन्होंने क्या-क्या वो लिखना होगा, उसके बाद उन्हें साहित्य के द्वारा क्या-क्या पुरस्कार मिला वो भी हमें लिखना होगा, कौन से उन्हें पुरस्कार मिला, उन्होंने साहित्य के उनके इतिहास और कल्पना के समन्वय में कौन सा जो है सब परि-, पर यानी प्रतिभा का परिचय मिलता है। तो दोस्तों आपको जो है साहित्यिक परिचय में बस इतना ही सब लिखना होगा, ढेर आपको हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है। मैं जितना बता रहा हूँ सिर्फ आपको उतना ही लिखना होगा। और देख सकते हैं पूरा प्रोसेस बोर्ड कॉपी में बताया हूँ, तो इसी प्रकार आपको लिखना है, कोई भी गलती नहीं करना। अब उसके बाद अगला हम देखते हैं उनकी जो है प्रमुख रचनाएं क्या हैं, यानी उन्होंने जो है प्रमुख रचनाएं क्या की और किस किन क्षेत्रों में की। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं उनकी जो हमारी कृतियाँ हैं, कृतियाँ में हमारे प्रमुख है निबंध संग्रह है, उपन्यास है, इतिहास है, संपादन है, यानी इन चारों के क्षेत्रों में उन्होंने बहुत बहुत सी क्या की रचनाएं की। चलिए हम इन्हें देखते हैं और उन्हें समझते हैं किस प्रकार। देखिए निबंध में उनका जो है बहुत से हमारे इंपॉर्टेंट है, इन्हें तो आप जरूर याद कर लेना क्योंकि यह जो है आपके बहुविकल्पी में भी पूछे जाते हैं। जैसे निबंध संग्रह में हो गया अशोक के फूल, बहुत इंपॉर्टेंट है, कुटज हो गया, कल्पलता हो गया, विचार प्रवाह हो गया, विचार और वितर्क भी हो गए। आप लोग ये निबंध देखते होंगे कि यदा कदा आपको यह हमेशा मिलते रहते ही होंगे, तो इन्हें तो जरूर तैयार कर लेना। उपन्यास है बाणभट्ट की आत्मकथा, चारु चंद्रलेख है, और उसके बाद अनाथ दास का पोथा भी है, पुनर्नवा भी है। तो ये जो उनके प्रमुख उपन्यास का है। बाणभट्ट की आत्मकथा तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे तो जरूर तैयार कर लेना। उसके बाद इतिहास में हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य, हिंदी साहित्य का आदिकाल, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में आता है, इसे तो जरूर तैयार कर लेना, ठीक है। उसके बाद संपादन इन्होंने की थी, नाथ सिद्धों की बानियाँ की थी, संदेश की थी, रासक की थी, और संक्षिप्त पृथ्वीराज रासो। तो इनमें जो है हमारा ये जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में आता है। यानी निबंध तो आप लोग पूरा तैयार कर लेना। उपन्यास में आप बाणभट्ट की आत्मकथा, ये भी जो है हमारा मेन इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में आता है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए हिंदी साहित्य का आदिकाल, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ तक तो आपको उनके क्या कर लेना होगा, आपके उनका जो है निबंध संग्रह, उपन्यास, इतिहास और संपादन इन्हें कर लेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैंने आपको पहले बताया था कि आखिरकार हम उनका मृत्यु का सन कैसे याद रखें, जो कि हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जामिनर सबसे पहले किसी भी लेखक का सन देखता है कि यानी उनकी मृत्यु कब हुई थी और कब जन्म लिए थे, उसी से आकलन करता है। लेकिन उससे पहले एक कमेंट, मैं एक बात और आपको बता देना चाहता हूँ कि जितने बच्चे चाहते हैं कि इस बार हिंदी में, हिंदी में 90 या 95, 90 या 95 इससे ऊपर लाना चाहते हैं, तो मैं आपको लिए बता दूं यह चैनल एकदम बेहतरीन प्लेटफॉर्म है कि आप यहां से तैयारी कर सकते हैं और यहां पर आपको सभी तैयारियों को एकदम सरल तरीके से और ट्रिक के माध्यम से बताया जाएगा, ताकि आपको जो है रटने की जो आदत लग चुकी है उससे जो है ख़त्म कर दिया जाए। तो दोस्तों यहाँ से आप ज़रूर से ज़रूर तैयारी करिएगा, ठीक है। लेकिन अब चलिए मृत्यु सन हम समझते हैं, यानी कितना दिया सन उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में ना। तो यहाँ पर देखिए सबसे सिंपल बात, आपको ये सात तो समझ में रहे, सात को आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा। अब बात आती है नौ, नौ कैसे, सिर्फ हमने कहा था नाम में ही बताएंगे तो नाम में ही बताएंगे। अब आपको क्या करना, थोड़ा सा आपको जो है थोड़ा सा आपको आगे बढ़ जाना होगा। जैसे यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, बस ये जो है आपको नौ निकाल लेना होगा और इसी को यहाँ पर यहाँ पर जो है आपको लाकर कर देना होगा। बस यही बात, आपको ये जो नौ है इसे यहाँ से लाकर यहाँ पर कर देना होगा, बस यही बात। आपको नाम देखिए, नाम में ही मैंने कहा था ना, तो सात आपको ये रखना होगा, फिर आपको इसे छोड़कर आगे जोड़ना होगा। बस इतना अगर आप ध्यान में रख लेते हैं। शुरू देखिए जन्म में क्या करिएगा, शुरुआत में बस ये सात ले लीजिएगा, मृत्यु में क्या करिएगा, शुरुआत में पहले सात लीजिए, फिर उसके बाद डॉक्टर हटा के फिर ये तीन तीन तिरका नौ ले लीजिए, उसके बाद समझ लीजिए कंप्लीट। अब आप अब आप नहीं कर सकते कि हमें जो है इनके सन को कभी बिसर सकते हैं। और हाँ, कमेंट तो ज़रूर करिएगा, क्योंकि दोस्तों इस प्रकार का ट्रिक बनाने में समय लगता है। कमेंट करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। बस आप छोटा सा कमेंट कर दीजिएगा कि नाइस सर, thanks sir, बस इतना कमेंट करिएगा, ढेर मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। तो आप जो है इसी प्रकार से यहाँ पर फुल तैयारी कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और हाँ, महादेवी जी का मैंने बना चुका है तो उनका भी वीडियो ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। तो दोस्तों यही कहना चाहूँगा, कुछ कर ऐसा दुनिया बनना चाहे तेरे जैसा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।